Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे बच्चों मैं हूं कपिल। तो आज की इस वीडियो में क्लास टेंथ मैथ का chapter number seven coordinate geometry की जो आपकी एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज नंबर 7.2 के क्वेश्चन नंबर एट को आज हम देखेंगे। इससे पहले मैंने क्वेश्चन नंबर सेवन तक का जो वीडियो मैंने कंप्लीट आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दिया, साथ साथ इसकी एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन और, और भी जो चैप्टर्स हैं जो आपके एग्जाम में ज़्यादा मार्क्स में आपके पूछे जाते हैं वो चैप्टर मैंने यहाँ पे पिक किए हुए हैं, प्लीज़ आप जाके उनको देख सकते हो। Then कुछ दिनों बाद हम आपको ना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की भी वीडियो प्रोवाइड कराने की यहाँ पे हम कोशिश करेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ। ओके, तो ना क्वेश्चन नंबर एट सिर्फ आज इस वीडियो में एक को ही देखेंगे और कॉन्सेप्ट हम समझेंगे, ठीक है ना। इस तरीके का क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है तो एग्जाम में काफ़ी कम समय में आप इसको कर सकते हो, ठीक है ना। भले ही यहाँ पे समझाने में टाइम लग सकता है बट don't worry. तो देखिए क्वेश्चन में बोला गया है in A and B are minus two comma minus two and two comma minus four respectively. Okay, find the coordinate of a point P such that AP equals to three by seven of AB and P lines on the line segment AB. Okay, now अब क्वेश्चन में बोला गया है आपको ना A और B के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं रेस्पेक्टिवली। ओके, और आपको कोऑर्डिनेट ऑफ P point बताना है, और जिसमें आपको रिलेशन दे रखा है AP equals to three by seven of AB। जो AP है वो AB का कितना पार्ट है, थ्री बाई सेवन, और P point है जो लाइन ऑन the segment पे कहीं ना कहीं लाई कर रहा है आपका, ठीक है ना। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैंने क्या किया, एक पॉइंट ले लिया मैंने ए और एक ले लिया बी, इन दोनों को ज्वाइन करके जब हम बनाएंगे एक आपको ना यहाँ पे लाइन सेगमेंट मिलेगा, जैसे हम ए बी बोल रहे थे अभी, ठीक है। ए के coordinate two minus two minus two and B के कोऑर्डिनेट टू कॉमा माइनस का फोर। ओके, अब देखो पी पॉइंट हमने ले लिया यहाँ पे, मिड पॉइंट नहीं है ये, कोई भी पॉइंट कहीं भी हो सकता है ये, तो मैंने पी यहाँ ले लिया, इसके कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई, इसी पॉइंट के हमें कोऑर्डिनेट आपको बताने हैं, और ये लेबलिंग कर लिया मैंने इसको X one Y one X two Y two, ठीक है ना। सेक्शन फॉर्मूले से क्वेश्चन होगा, उससे पहले हमें चाहिए रेशियो। अब आपको हेल्प के लिए क्वेश्चन में दे रखा है जो ए पी है वो थ्री बाई सेवन ऑफ किसके, ए बी के। तो ना अब देखो जरा ध्यान से आप समझिएगा मैंने क्या किया यहाँ पे, ए बी का डिवाइड मैंने ए पी के नीचे कर दिया इधर, ठीक है ना। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो we will get three upon seven of A B. तो मैंने क्या किया, जो ए बी था उसका डिवाइड ए पी के नीचे कर दिया, तो इक्वेशन जो हमारे पास अब रह गया है A P upon A B equals to three by seven. Okay ना, अब देखो ए से पी ये जो लेंथ थी हमारे यहाँ से ए से पी तक की जो आपकी जो रेशियो है वो तो हमें मिल गया थ्री, क्या आ गया हमारा थ्री। अब हमें चाहिए रेशियो पी से बी के लिए। अब देखो ओवरऑल जो ए बी है वो कितना है हमारा सेवन, ओवरऑल ए से बी के लिए जो रेशियो है वो कितना सेवन है, और ए पी भी हमारे पास आ चुका है, यानी कि पी से बी का जो रेशियो है इजीली अब हम यहाँ से काउंट कर सकते हैं ना, पी से बी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, ओवरऑल में से थ्री को माइनस कर देंगे यानी कि फोर।
तो P से B के लिए जो रेशियो है प्यारे बच्चों वो आपका कितना आ जाएगा 4। तो similar by section formula we will use here. Okay, so हमें अपना आंसर मिल जाएगा। तो सेक्शन फार्मूला उम्मीद करता हूँ आपको सबको ये अब ये लर्न हो चुका होगा। सेक्शन फार्मूला हम कहाँ यूज़ करते हैं, जब एक पॉइंट किसी लाइन सेगमेंट को कुछ रेशियोज में डिवाइड कर रहा होता है तो उसके कोऑर्डिनेट हमें बताने होते हैं, ठीक है ना। ये पॉइंट था P, इस लाइन सेगमेंट को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, थ्री रेशियो फोर में। तो इस पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट है क्या रहे होंगे, तो कोऑर्डिनेट इक्वल्स टू होता है M one X two plus M two X one, दोनों रेशियो को नीचे डिवाइड। सिमिलर यही कैलकुलेशन आपकी वाई पॉइंट के साथ रहती है। ओके, तो चलिए कोऑर्डिनेट को यहाँ पे लिखना स्टार्ट करते हैं। एम वन का वैल्यू आपका कितना है थ्री, मल्टीप्लाई एक्स टू कितना है हमारा टू, जब एम वन लेंगे तो टू वाली वैल्यू आएगी एक्स की। अब एम टू कितना है आपका फोर, एम टू कितना है फोर, तो एक्स वन चाहिए, एक्स वन कितना है आपका माइनस का टू। ओके, अब डिवाइड में आपका चल रहा है रेशियो का डिवाइड, रेशियो क्या निकल के आया हमारे थ्री और फोर। अब कॉमा लगाइए, एम वन कितना है आपका थ्री मल्टीप्लाई वाई टू कितना है माइनस का four, okay, plus M two कितना है आपका फोर मल्टीप्लाई वाई वन कितना है माइनस का टू। ओके ना, अब हमने क्या किया, सिंपली फॉर्मूले में हमने क्या जो डाटा था वो यहाँ पे हमने पुट कर दिया है, ठीक है ना। डाटा पुट करने के बाद फिर तो बची हुई सिंपल सी कैलकुलेशन, अब यहाँ भी गड़बड़ हो गई तो देखो फिर कुछ नहीं कर सकते, कैलकुलेशन आनी ही चाहिए। देखो थ्री टू जा कितना हो गया सिक्स, और फोर टू जा एट माइनस का eight divided by seven comma three four जा ट्वेल्व हो गया आपका, प्लस फोर टू जा एट। चलो अब यहाँ मैं माइनस का एट ही लिख दे रहा हूँ, ठीक है ना, बाद में चेंज कर लेंगे। ये हो गया सेवन। ओके, ये आपके बन रहे हैं कोऑर्डिनेट। अब सिक्स माइनस एट कितना हो जाएगा, माइनस का two by seven, okay, comma minus का ट्वेल्व और माइनस का एट कितना हो जाएगा, माइनस का ट्वेंटी, माइनस का ट्वेंटी अपॉन सेवन। तो यही ना आपके इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकल के आएंगे जो लाइन सेगमेंट ए बी को थ्री रेशियो फोर में डिवाइड करेंगे, ठीक है ना। इसमें इंपॉर्टेंट बात जो समझने वाली बात क्या थी प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन तो वैसे सेक्शन फॉर्म लेके हमने कर भी रखे थे, बट इसमें चेंजिंग क्या थी इस क्वेश्चन में, जो आपको रिलेशन दे रखा था वो दे रखा था A P equals to three by seven of A B. तो हमने क्या किया, ए बी का यहाँ डिवाइड कर दिया, रेशियो कंपेरिजन कर लिया, ए पी का रेशियो कितना आ गया थ्री, और ओवरऑल जो ए बी है यहाँ से यहाँ तक हमारा सेवन है, तो बाकी रिमेनिंग पार्ट बी से पी कितना होगा वो आपका फोर हो जाएगा, ठीक है ना। तो थ्री रेशियो फोर हमारे यहाँ पे रेशियो निकल आए थे। तो एम वन एम टू ले लिया, फिर X one Y one X two Y two को लेके मैंने सेक्शन फॉर्मूला हमें यहाँ पे यूज़ कर लेना है, फिर आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ आ गया होगा। देखो अगर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं सेम आपको यही मेथड अप्लाई करना है, कंप्लीट आपको नंबर मिलेंगे जितने मार्क्स का क्वेश्चन अपनी वैल्यू रखता है। ओके, तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.